आप देख रहे हैं कमोडिटी कॉल, मैं हूँ दीपाली राणा और क्रूड में लगातार तीसरे दिन गिरावट जारी है। ब्रेंट अठहत्तर डॉलर के नीचे फिसल गया है। MCX पर भी दाम बासठ सौ सत्तर के नीचे है। क्या है कारण और कैसे बनाए क्रूड समेत दूसरी कमोडिटीज पर स्ट्रैटेजीज पर हम बातचीत करेंगे। पृथ्वी मार्ट के डायरेक्टर मनोज कुमार जैन हमारे साथ मौजूद है। मनोज जी नमस्कार, स्वागत है आपका। लेकिन सबसे पहले आ, मार्केट का एक्शन भी लेकर आते हैं और साथ ही साथ जो फिलहाल के ट्रिगर्स हैं उनका जिक्र कर लेते हैं। आज के कारोबार में सोने में हमने एक जोरदार तेजी देखी है, लेकिन मूड बिगड़ा हुआ है बेस मेटल्स का और साथ ही कच्चे तेल का। दरअसल चाइना स्टिमुलस की वजह से इस एंटिसिपेशन में कि एक डिसेंट साइज का स्टिमुलस रहेगा, इसके कारण हमने तेजी बनते हुए देखी थी। लेकिन अब चाइनीज फाइनेंस मिनिस्टर की तरफ से जो बयान आए उसमें स्टिमुलस के साइज को लेकर कुछ क्लैरिटी नहीं मिली, जिसकी वजह से थोड़ा डिसअपॉइंटमेंट हुआ और यही कारण है कि हमने बेस मेटल्स में भी थोड़ी प्रॉफिट टेकिंग हावी होते हुए देखी। हालांकि चाइनीज फाइनेंस मिनिस्टर ने कहा है कि वो प्रॉपर्टी सेक्टर को सपोर्ट करेंगे, डेट सपोर्ट वो लेंड करेंगे, लेकिन स्टिमुलस साइज को लेकर कोई कमेंट उनकी तरफ से नहीं आए हैं, जिसके कारण हमने बेस मेटल्स पर इम्पैक्ट आते हुए देखा है। लेकिन क्या स्ट्रैटेजीज आपकी हो सकती है यहाँ से बेस मेटल्स में, आ, इस पर बातचीत कर लेते हैं। मनोज जी पहले तो बेस मेटल बताइए, एज अ पैक कैसा लग रहा है आपको और कोई ट्रेड इधर लेंगे क्या?
आ, नमस्कार दीपाली जी। नहीं, आ, बेस मेटल्स को वर्तमान Levels पे अवॉइड करेंगे क्योंकि एक अच्छी रैली के बाद अब यहाँ पे थोड़ा मुनाफा वसूली देखने को मिल रही है। आ, पिछले सप्ताह हमने निचले स्तरों से कुछ रिकवरी आते हुए देखी थी क्योंकि वीकेंड में आ, चाइना की तरफ से स्टिमुलस की जो संभावना थी, तो यहाँ जैसा कि आपने बताया कि जो बयान आए हैं उनको लेकर के मार्केट में थोड़ा डिसअपॉइंटमेंट है। तो हमारा मानना है कि थोड़ा सा यहाँ पे वेट एंड वॉच रखना चाहिए। आ, जिस तरह से हम डॉलर इंडेक्स में भी मजबूती देख रहे हैं तो कहीं ना कहीं ओवरऑल मेटल पैक के लिए वो थोड़ा नेगेटिव है, तो ये लेवल पे कोई बाइंग की रिकमेंडेशन नहीं रहेगी। आ, सेलिंग हम इसलिए नहीं सुझा रहे हैं क्योंकि जियोपॉलिटिकल टेंशन जो लगातार बने हुए हैं और चाइनीज स्टिमुलस में कोई भी क्लैरिटी आएगी तो वो फिर कीमत को सपोर्ट करती हुई नजर आएगी। तो यहाँ पे वर्तमान लेवल पे थोड़ा वेट करना चाहिए। अगर मैं कॉपर की बात करूँ तो एट ट्वेंटी, ट्वेंटी टू के रेंज अगर आएंगे तो वो एक बेहतर, आ, जो है लेवल होंगे बाइंग के लिहाज से और रिस्क रिवार्ड भी वहाँ पे फेवरेबल होता हुआ नजर आएगा। तो ये लेवल पे अवॉइड करें थोड़ा, अगर यहाँ से एक डेढ़ प्रतिशत की गिरावट आए तो फिर वहाँ पे जो है री इंटर कर सकते हैं।
ओके, अच्छा, बाकी आपकी ट्रेडिंग स्ट्रैटेजीज क्या रहेंगी आपकी तरफ से मनोज जी?
आ, यहाँ पे गोल्ड में अभी भी जो मोमेंटम है वो पॉजिटिव बना हुआ है। हमने देखा है कि पिछले सप्ताह हमने छब्बीस सौ पचास डॉलर के ऊपर सोने को निकलते हुए देखा था इंटरनेशनल मार्केट में, डिस्पाइट कि यहाँ पे डॉलर इंडेक्स भी मजबूत है।
आ, हमारा मानना है कि जिस तरह से तनाव यहाँ पे बने हुए मध्य पूर्व में, तो कीमतों को सपोर्ट करते रहेंगे। 76,000 के स्तर पर वर्तमान लेवल से थोड़ा डिप मिले दो ढाई सौ रुपए का, तो वहां पे दिसंबर के वायदा में बाइंग की रणनीति बनाना चाहिए। एक स्टॉप लॉस जो रखना है पिचहत्तर सात सौ सत्तर का रखना है और लक्ष्य यहाँ पे 76,600 के रहेंगे। वहीं कच्चे तेल में यहाँ लगातार जो है वॉलेटिलिटी बनी हुई है। आज हमने कीमतों में मुनाफा वसूली आते हुए देखी है, लेकिन हमारा मानना है कि निचले स्तरों पर फिर यहाँ सपोर्ट जो देखने मिल सकते हैं। 6300 की जो कॉल ऑप्शन है अक्टूबर की, वो अभी 100 रुपीज के आसपास ट्रेड हो रही है। 85 पर वहां बाई की सलाह रहेगी। स्टॉप लॉस 55 का रखना है और लक्ष्य यहाँ पे 130 तक के रहेंगे।
ओके, चलिए रुक रहे हैं इसी के साथ एक ब्रेक के लिए, लौटेंगे तो लेंगे आपकी क्विक क्वेरीज। मनोज कुमार जैन हमारे साथ बने हुए हैं, जल्द वापस आते हैं। कुमार जैन हमारे साथ बने हुए हैं आपकी सभी क्वेरीज को आंसर करने के लिए। फटाफट से ले लेते हैं आप कुछ सवाल। अतीक खान ने सवाल भेजा रायगढ़ से, कॉपर पर एक लॉट कॉपर का खरीदना चाहते हैं, मौजूदा Levels पे खरीदना कैसा रहेगा, भाव के यहाँ से कम होंगे, बताइए।
आ, वर्तमान लेवल से यहाँ थोड़ा प्रेशर देखने को मिल सकता है। अगर यहाँ पे इनको आ, फ्रेश रणनीति बनानी है तो रिस्क रिवॉर्ड के हिसाब से फेवरेबल नहीं है। हमारा मानना है कि 822, 820 के रेंजेस में भाव मिलते हैं तो वहाँ खरीदना चाहिए। वर्तमान लेवल से यहाँ 8 से 10 रुपए की गिरावट और अभी देखने को मिल सकती है, तो फ्रेश बाइंग के लिए थोड़ा वेट करना चाहिए।
शिवम त्रिपाठी ने प्रयागराज से सवाल भेजा है, जिंक पर तीन लॉट 260 के भाव पर खरीदे हैं, क्या निकलना चाहिए या होल्ड रखें?
बिल्कुल एक बार मुनाफा वसूली करना चाहिए। हम देख रहे हैं कि 288.90 जोन में यहाँ लगातार रेजिस्टेंस बने हुए हैं और ऊपरी लेवल से हम बार-बार यहाँ पे कीमतों में जो है मुनाफा वसूली आते हुए देख रहे हैं। वर्तमान लेवल पे एक बार मुनाफा वसूली करें, 274 के जोन में आए तो वहां पे फिर फ्रेश एंट्री जो है वो की जा सकती है।
हर्ष गुप्ता का सवाल है दिल्ली से, चांदी पर दो लॉट अट्ठासी हजार पाँच सौ के भाव पर खरीदे हैं, मुनाफे में है, ले मुनाफा या होल्ड रखें?
आ, एक बार प्रॉफिट ले सकते हैं। काफी वॉलेटिलिटी देखने को मिल रही है और जिस तरह से बेस मेटल्स में गिरावट है तो उसके चलते यहाँ चांदी में भी ऊपरी लेवल्स पर दबाव देखने को मिल रहा है। वर्तमान लेवल पे एक बार मुनाफा वसूली करें, नीचे में 90,200 के स्तर मिले, वहां पे फिर एक बार जो है फ्रेश बाइंग की जा सकती है।
सौरभ कुमार का सवाल है ओडिशा से, सोने पर दो लॉट चौहत्तर पाँच सौ के भाव पर खरीदे हैं, क्या करें?
आ, सोने में पोजीशन को होल्ड रख सकते हैं। ओवरऑल ट्रेंड यहाँ पॉजिटिव बना हुआ है और हम देख रहे हैं कि seventy four thousand seven hundred, eight hundred के जोन में अच्छे सपोर्ट जो है देखने को मिल रहे हैं। तो seventy four thousand seven hundred, seventy five thousand seven hundred के ट्रेलिंग स्टॉप लॉस से पोजीशन को होल्ड करें। 76,600 तक के जो स्तर है वो देखने मिल सकते हैं, वहां पे एक बार मुनाफा वसूली करने की सलाह रहेगी।
सचिन का सवाल है मुंबई से, सवाल इनका कच्चे तेल पर है, मौजूदा स्तर पर कच्चे तेल में क्या रणनीति बनाई जा सकती है, बताइए।
आ, कच्चे तेल में ऑप्शन के थ्रू रणनीति बनानी ज़्यादा फेवरेबल रहेगा क्योंकि वॉलेटिलिटी काफ़ी ज़्यादा है। अक्टूबर की 6300 की कॉल ऑप्शन को 85 के स्तर के आसपास खरीदना चाहिए, 55 के स्टॉप लॉस से। ऊपर में लक्ष्य यहाँ पे 130 तक के जो है रखे जा सकते हैं।
एक सवाल आया है सतीश का और ये सवाल इनका ग्वार पैक पर है, ग्वार में खरीदारी की हुई है पचपन सौ के भाव पर, क्या करें मौजूदा Levels पर?
आ फिफ्टी परसेंट प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हैं, बाकी की पोजीशन को होल्ड रखें 5580 के ट्रेलिंग स्टॉप लॉस से। ऊपर में 5750 एक रेजिस्टेंस पॉइंट है, तो वहां पे एक बार मुनाफा वसूली करें। एक दायरे का ट्रेड जो है ग्वार में बना रहेगा 5550 लोअर साइड और 5800 हायर साइड, ये ढाई सौ रुपए की रेंज में अभी शॉर्ट टर्म में यहाँ कारोबार देखने को मिल सकता है।
हल्दी में खरीदारी की हुई है तेरह हज़ार पाँच सौ के भाव पर, जानना चाहते हैं क्या करें, लंबी अवधि का व्यू है।
आज जो दिसंबर का एक्टिव कॉन्ट्रैक्ट है वहाँ 13,700 के आसपास के अभी भाव चल रहे हैं। 13,440 का एक स्टॉप लॉस रखें। ऊपर में 14,000, 14,100 एक रेजिस्टेंस जोन बने हुए हैं, वो लेवल के आसपास मुनाफा वसूली की सलाह रहेगी। हमारा मानना है कि यहाँ भी एक दायरे का ट्रेड ही देखने को मिलेगा। 14,400 के ऊपर अगर दिसंबर वायदा में ब्रेकआउट देखने को मिलता है तो ही लॉन्ग की पोजीशन जो है लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करना चाहिए, नहीं तो ऊपरी Levels पे एक बार मुनाफा वसूली करने की सलाह रहेगी।
ओके चलिए, तो ये राय रही टर्मरिक पर जो तेरह हज़ार दस के भाव पर फिलहाल यहाँ पर कारोबार होते हुए दिखाई दे रहा है। अच्छा मनोज जी, बे, बेस मेटल्स का आपने व्यू तो दिया, लेकिन अगर कोई एक बेस मेटल कन्विक्शन जहाँ पर बेटर हो comparatively slightly longer term perspective से, तो जिंक और एल्यूमिनियम उस हिसाब से कैसे लग रहे हैं?
आ, जिंक और एल्यूमिनियम में हमारा मानना है कि लॉन्ग टर्म में यहाँ पे ट्रेंड पॉजिटिव ही देखने को मिलेगा, जिस तरह से इंडस्ट्रियल डिमांड बेहतर होती हुई दिख रही है, लेकिन रिस्क रिवॉर्ड के हिसाब से जो एंट्री Levels रहेंगे वो थोड़े नीचे के रहेंगे। जिंक में 274, 75 के रेंजेस में बाय की सलाह रहेगी और एक स्टॉप लॉस जो वहां पे लगा सकते हैं 268 का, ऊपर में 291 एक रेजिस्टेंस बना हुआ है तो वहां तक के लक्ष्य रखे जा सकते हैं। वहीं एल्यूमिनियम की अगर हम बात करें तो यहाँ 232 के जो रेंजेस है वहां पे बाय किया जा सकता है 227 के स्टॉप लॉस से, 244 के जो है लक्ष्य वहां रखे जा सकते हैं। तो निचले स्तरों पर खरीदारी कर सकते हैं। आ, एक दायरे का ट्रेड है लेकिन निचले स्तरों पर अच्छे सपोर्ट जो है जिंक और एल्यूमिनियम में बने हुए हैं।
ओके, चलिए फटाफट से शो को समेटे उससे पहले एक बार गोल्ड के Levels आपके सामने ले आते हैं, जहां पर हमने यूएस स्पॉट और MCX पर नए रिकॉर्ड हाइज बनते हुए देखे और दिवाली से ठीक पहले वापस गोल्ड वाइब्रेंसी दिखा रहा है। हालांकि मनोज जी ने राय दी है, लेकिन एक बार Levels दिखाएं आपको तो नए रिकॉर्ड हाइज छूने के बाद अभी फ्लैट ट्रेड कर रहा है छिहत्तर हज़ार दो सौ तिरसठ के लेवल पर, जहां पर चवालीस रुपये की फिलहाल दबाव देखने को मिल रहा है, लेकिन बिल्कुल फ्लैट प्राइसेस फिलहाल कारोबार करते हुए। चलिए शुक्रिया मनोज जी शो में आने के लिए और सभी क्वेरीज को आंसर करने के साथ साथ अपनी स्ट्रैटेजी शेयर करने के लिए thank you. इसी के साथ एक ब्रेक का वक्त हो गया, ब्रेक उस पर देखिए आवाज़ समाचार। नमस्कार।